ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 अक्टूबर शनीवार की रासी फल के बारे में कीह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आप आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तों साथिसाथ उन्नती से संबंदित किसी सुब समाचार की आज आज आपको प्राप्ती होगी आद्यहत्मेक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ती का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका पैणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तो साती सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रती बाग खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दिंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिंचरिया वे आदतों का विशेश रूप से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्ने आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सबी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वे किरिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तो साथी साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुबभम होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम हैं इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको कामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सब्भे संबंद्यों से संबंद खराब होने की भी संभावना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास व्फल हो सकता है 7-7 आर्थिक मामलों में भी सावधानी बरतनी की आपको आवश्चता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़े युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रकार का समझोता ना करे साथि साथ आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवशक है कैई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रभाबित हो सकती है अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लिए अति आवशक है साथि साथ अजनवी वे ऐ परिचित लोगों से वेवार वे लेंदेन में सावधानी बढ़ते आप किसी साजिस या फिर सडियंतर का शिकार भी हो सकते है इसलिए बहतर उपाय यह है कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहे बड़े बुजर्गों के स्वास्थ का भी आपको ध्यान रखने की आवशक्ता है साथि साथ व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए है भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा करज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रख कर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है दोस्तो दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली है जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्स विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मदुर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोर्शन में लगाएं नोकरी में अधिकारी आपक उस योजना पर पुने परिक्षन जरूर करें साथी साथ नोकरी में हलकी फलकी परिसानियां भी आएंगी परन्तु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांती पूर्ण धंग से ढून लेंगे किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परन्तु के इमामलों में आपका स्वाविमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लची रावना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परन्तु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एक आगरचित रहें दोस्त अत्यादिक मेहनत की वजह से ठकान वै दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं शाथि-साथ जादा गरिष्ट वै तला भुना भूजन खाने से भी आपको परेच करना होगा अन्यता पेट से समद्दित समस्यां उत्पन हो सकती हैं इसलिए आप सुपाच्चे भूजन कर आप रोजाना योग करें वैयाम करें सुस्त रहें। दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद थोड़े से काले तिल थोड़ा सा आठा और थोड़ा सक कर लें इसके बाद आप इन तीनों चीजों को मिला कर इसका एक मिश्रन तयार कर लें इसके बाद आप इस मिर्शन को भगवान शनिदेव का इस मनन करते हुए चीटियों को खिलाएं और साथ इसाथ अपनी मनों काम नहें मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंग एक दोस्तों भगवान शनिदेव का इसिरवाद आपको प्राप्त हो शक्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद